OMR test आपके शुरू हो रहे हैं HPSSC clerk post code 962 के लिए। 5 अगस्त से 17 सितंबर तक आपके OMR test यहाँ पर हमारी टीम कंडक्ट करवाने जा रही है। फ्रेंड्स, इसमें लगभग दस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट्स अपीयर होने वाले हैं। तो पेपर से पहले आप ये टेस्ट ज़रूर लगाएं और ख़ुद के तैयारी को एक बार चेकआउट कर लेना, जिसमें आपका ग्राफ रिपोर्ट भी निकाली जाएगी, आपका कट ऑफ भी रहेगा और आपका रैंक कितना बन रहा है, ये सारी चीज़ें आपको मॉक टेस्ट के रूप में पता चल जाएंगी। फ्रेंड्स, यहाँ पर व्हाट्सएप कर लेना, नंबर आपकी स्क्रीन के सामने है, ठीक है। व्हाट्सएप करके ये OMR sheet की जितने भी टेस्ट रहेंगे इसकी सारी जानकारी आपको यहाँ पर व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। जो पहली बार जुड़ रहे हैं मैं उनको बता दूं, मॉक टेस्ट हम डिस्कस करते हैं, लेकिन इसमें हम रैंडमली क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं जिसमें आपको ये मॉक टेस्ट के रूप में लगाना होता है। पूरा मॉक पेपर आपको वीडियो के एंड में कूपन कोड बताऊंगा और ये घर बैठे आप अटेंड कर सकते हैं। सिंपली आप यहाँ पर इस नंबर पर व्हाट्सएप कर लेना अगर आपको ये पूरा पूरा मॉक पेपर चाहिए, ठीक है। तो पहला question है, पावक का पर्यायवाची शब्द है। थ्री सेकंड्स रहेंगे सभी के पास। The right answer is option number B, हुताशन। Friends याद रख लेना, पावक का पर्यायवाची शब्द है हुताशन। हाथ को हाथ ना सूझना, इसका अर्थ यहाँ पर पूछा गया है। क्या ये भ्रम में पड़ जाना, खोए रहना, घना अंधेरा होना या फिर चोट लगना। थ्री सेकेंड्स है, सोचिए जल्दी से। हाथ को हाथ ना सूझना, फ्रेंड्स इसका मतलब रहेगा ऑप्शन नंबर सी, घना अंधेरा होना। क्लियर। नेक्स्ट देखेंगे, धनवान का विलोम शब्द है, बहुत ही मोस्ट रिपीटेड है ये, बार बार बन, बनता है एग्जाम में। धनवान का विलोम शब्द यहाँ पर है अंकिचन, ठीक है। Option number A is the right answer. धनवान का विलोम शब्द अंकिचन। नेक्स्ट देखेंगे, गौशाला में कौन सा समास है। फ्रेंड्स ये सभी को आना चाहिए, गौशाला में कौन सा समास है यहाँ पे। The right answer is option number A, तत्पुरुष समास। नेक्स्ट देखेंगे, कौन सा शब्द दूसरों से संबंधित नहीं है। मैंने आपको पहले ही कहा है कि ये रैंडमली मॉक पेपर हम मॉक पेपर के रूप में लगाते हैं। थ्री सेकंड्स आपके पास रहते हैं सोचने के लिए, क्योंकि आपको लगाना है ये। कौन सा शब्द दूसरों से संबंधित नहीं है। The right answer is option number, जल्दी से देखिए, car, tyre, steering wheel, engine. एक जैसे कार संबंधित नहीं है। Clear. Option number D is the right answer.
नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे 1905 में कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की, जिसने स्वदेशी और बंगाल के बहिष्कार आंदोलन का समर्थन किया। फ्रेंड्स, जब भी हम कांग्रेस अधिवेशन की बात करते हैं 1905 की, यहाँ से बहुत बार question देखने को मिलता है, मॉडिफाइड रहते हैं। जल्दी से व्हाट्सएप करके शॉर्ट नोट्स भी आप ले सकते हैं, क्योंकि हमारी टीम ने यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से क्लर्क किट कोर्स यहाँ पर रेडी कर दिया है, तो आपको यहाँ पर बहुत सारी हेल्प मिलने वाली है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि गोखले। फ्रेंड्स, 1905 में कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता गोखले ने की, जिसमें स्वदेशी और बंगाल के बहिष्कार आंदोलन का समर्थन किया। कांग्रेस के किस विशेष सत्र में गांधी ने सरकार के खिलाफ सत्याग्रह के अपने विचार के अनुमोदन के लिए प्रस्तुत किया? बेसिकली इस टाइप का जो question होता है वो आपके एनटी के एग्जाम में देखने को मिलता है, नायब तहसीलदार के एग्जाम में, लेकिन आपको तो सभी question आने चाहिए। फ्रेंड्स, इसका सही आंसर क्या होगा? The right answer is option number C, Calcutta 1920। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट question है, इसलिए ऐड किया गया है। फ्रेंड्स, मैं एक बार फिर से आपको कह देता हूं कि O M R sheet test आपके 5 अगस्त से 17 सितंबर तक लिए जा रहे हैं, जिसमें 10,000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स अपीयर होने वाला है, जिसमें आपका graph report, cut off, your rank, ये सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी और कहीं ना कहीं आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। तो सारी जानकारी आपको व्हाट्सएप पे मिलेगी और क्लर्क किट कोर्स भी इसमें आपको अवेलेबल हो जाएगा और टेस्ट सीरीज भी, और कम से कम जो आपके शॉर्ट टेस्ट रहेंगे 400 से 500 टेस्ट, वो भी आपको अपडेट हो जाएगा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राजनीतिक दल बनाने का अधिकार प्रदान करता है? The right answer is option number D, none of the above. अब आपने मुझे इस 80 question का, ठीक है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, क्योंकि हमने जितने प्रीवियस आपका मॉक टेस्ट हुए हैं उसमें हमने डिस्कस किया है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राजनीतिक दल बनाने का अधिकार प्रदान करता है? इसका सही answer according to option none of the above. WhatsApp, WhatsApp नहीं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए इसका सही आंसर। रामसर सम्मेलन आयोजित किया गया था, जितना भी रामसर कन्वेंशन रहता है यहाँ से question होता ही होता है, ठीक है। तो बताइए इसका सही आंसर, रामसर सम्मेलन आयोजित किया गया था, याद रख लेना इसका सही आंसर है ईरान। कई बार इराक ईरान में कंफ्यूजन होती है, लेकिन Iran is the right answer. Clear. निम्नलिखित में से किस हड़प्पा स्थल में युगल दफन पाए गए थे? ठीक है, इसका सही आंसर जल्दी से थ्री सेकंड सभी के पास रहते हैं। The right answer is option number D Lothal. Friends, ये ऐसे टॉपिक्स हैं, ऐसे हाईलाइटेड हैं जो आपको पता होना चाहिए। निम्नलिखित में से किस राजवंश ने खजुराहो के मंदिरों का निर्माण करवाया था? वेरी इंपॉर्टेंट, बताइए। राजवंश की बात हुई है, खजुराहो टॉपिक देख लीजिए। The right answer is option number A Chandels. Chandels राजवंश ने खजुराहो के मंदिरों का निर्माण करवाया था। किस राज्य ने हाथियों को दुर्घटनाओं से बचाने के लिए स्वचालित सायरन लगाने की योजना की घोषणा की है? काफी हाईलाइटेड है ये, न्यूज में भी रहा है और आपके न्यूज़पेपर में भी करंट अफेयर सेक्शन है ये। The right answer is option number D Odisha. Friends, Odisha ने हाथियों को दुर्घटनाओं से बचाने के लिए स्वचालित सायरन लगाने की योजना की घोषणा यहाँ पर की है। भारत ने किस तारीख से सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगा दिया? ये आना चाहिए आपको, क्योंकि यहाँ से question बनेंगे, जितना भी स्वच्छ भारत रहेगा, ठीक है, मिशन से रिलेटेड question भी होते हैं आपके, ठीक है। The right answer is option number D जुलाई एक। जुलाई एक से भारत ने, ठीक है, सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगा दिया है। अब आपने करना क्या है, इसका जो कूपन कोड रहेगा clerk zero one two zero, clerk zero one two zero, ये आप व्हाट्सएप करिए और पूरा का पूरा मॉक पेपर आप घर पे बैठ के अटेंड करिए और चेकआउट करिए खुद को कि कितना आपका ग्राफ बन रहा है। और ओ एम आर शीट की सारी जानकारी भी आपको व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। चार सौ से पाँच सौ टेस्ट लगाने की जानकारी भी आपको व्हाट्सएप पे मिलेगी। Test series, mock paper, model paper, ये सारी जानकारी आपको व्हाट्सएप पे मिलेगी। क्लर्क किट कोर्स की जानकारी भी आपको व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। किसी भी डाउट हेल्प question के लिए भी आप व्हाट्सएप जरूर करें और जुड़े रहिए। नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पर और कौन सा ऐसे मॉक टेस्ट है जिसको आप अटेंड करिए थ्री सेकेंड्स में और अपना आंसर सोचिए। इससे आपको पता चलता है कि आपके कौन-कौन से टॉपिक, कौन-कौन से सेगमेंट कमज़ोर है या फिर मजबूत है, क्योंकि इस बार मिशन है सरकारी नौकरी। तो चलिए इसी के साथ जय हिंद, जय हिमाचल।